Hello guys, welcome to another video of stock market. Friend, Landmark Cars की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है जो कि हम लोग कवर करेंगे। और गाइस पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम 961 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 773 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 880.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 935 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 754.7 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 846.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट डाउन हो रही है। एक्सपेंसेस का इंक्रीज हुआ है कंपनी के इन्वेंट्रीज में, जो कि 66 करोड़ का चार्ज किया और पिछले क्वार्टर, पिछले साल मतलब 14 लैक्स का जो है चार्ज किया था दिसंबर 22 क्वार्टर में। उसी कारण से प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। 25.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 18.6 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 13.31.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है 18.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 20 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 25 करोड़ का प्रॉफिट है। वापस से फॉल हो गया। रीजन क्या है, टैक्स 6.9 करोड़ का चार्ज किया है, जबकि पिछले क्वार्टर में एट वन पॉइंट एट करोड़ का ऐड हुआ था। इस वजह से कंपनी का प्रॉफिट वापस से फॉल हुआ। देख सकते हैं quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। EPS four point four five rupees का quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का इनकम अच्छी ग्रोथ हो रहा है, बट कंपनी का एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट में डाउन है और टैक्सेस ज़्यादा पे करने के कारण क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन है। तो कह सकते हैं कंपनी बहुत ही एवरेज रिजल्ट पेश किया। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट को कवर करें, इनकम है 165.4 करोड़ का, पिछले सॉरी 164.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 159 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 126 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है 145 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 131.7 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 108.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस इंक्रीज है, लेकिन पिछले क्वार्टर में एक्सेप्शनल आइटम्स 38.4 करोड़ का चार्ज किया था, जिसके कारण प्रॉफिट इस बार निकल के आया है नेट प्रॉफिट 14.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 6.8 करोड़ का लॉस है, दिसंबर 22 क्वार्टर में 13.5 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS three point five seven rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया, एवरेज देखने को मिला है कंसोलिडेटेड बेसिस पर, क्योंकि प्रॉफिट में डाउन हो रहा है, इनकम इंक्रीज किया, लेकिन स्टैंड में इनकम इंक्रीज और प्रॉफिट में भी इंक्रीज किया, तो कह सकते हैं कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया है। तो हम लोग वीडियो को ही प्रेजेंट करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.